बस साबूदाना और आलू का इस्तेमाल करके आज हम उपवास स्पेशल ऐसा नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे जिसके खाने से पेट तो भर जाएगा पर मन नहीं भरेगा। तो नमस्कार, Papa Mummy Kitchen में आप सभी का स्वागत है। इसके लिए यहाँ पर मैंने थ्री फोर्थ कप जितना छोटा वाला साबूदाना लिया है। मार्केट में साबूदाना तीन प्रकार के मिलते हैं। ये सबसे छोटे वाले हैं, एक मीडियम वाले मिलते हैं जो इससे थोड़े बड़े होते हैं, और एक उससे भी बड़े होते हैं जो कि फ्राई करने के काम आते हैं। वो वाले साबूदाना हमें नहीं लेना है। आप चाहे तो छोटे वाले ले सकते हैं या मीडियम वाले ले सकते हैं। अब इन साबूदाना को हम एक पैन के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे और मध्यम आंच में इसे भून करके तैयार करेंगे और कंटिन्यू चलाते रहना है जिसे एक जैसे सिक के तैयार हो। इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है, कलर इसका सफ़ेद ही रहना चाहिए। इस तरह से सेकने से क्या है, ये एकदम से पोले पड़ जाएंगे अंदर से। साबूदाना को कभी भी आप साफ कपड़े के ऊपर डाल करके पोंछ के लें, जिससे कि इसके ऊपर कोई इम्प्योरिटी वगैरह लगी हुई होती है तो वो साफ हो जाती है। अब इन साबूदानों को मैंने चार से पाँच मिनट तक अच्छे से भून लिया है, पर आप देख पा रहे हैं इसका कलर चेंज नहीं हुआ है, कलर एकदम सफ़ेद ही है इसका। अभी हम गैस को बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। साबूदाना को इसमें नहीं छोड़ें आप, क्योंकि पैन ज़्यादा गर्म है तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। इस तरह से फैला करके इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हमने एक मिक्सी का जार लिया है और मिक्सी के जार में दो टेबल स्पून जितनी भुनी हुई मूंगफली डाल देते हैं। यदि आपके पास भुनी हुई मूंगफली नहीं है तो कच्ची मूंगफली को आप कढ़ाई में डाल के थोड़ा सा भून लें और उसके छिलके निकाल लें, ये इसमें डाल देंगे। चार मैंने हरी मिर्ची ली है, इसको रफली काट के इसमें डाल देंगे। इसी के साथ दो इंच मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है, इसको भी रफली काट के इसमें डाल देंगे। अदरक इस समय आपको ज़्यादा लग रहा होगा और आगे आप देखेंगे इस रेसिपी के लिए एकदम परफेक्ट रहेगा। अभी ढक्कन लगा करके इसे हम पीस लेंगे। तो आप देख पा रहे हैं बहुत ही अच्छा पेस्ट बन गया है। इस पेस्ट को हमें हल्का दरदरा ही रखना है। अभी इसे हम साइड में रख देंगे और यहाँ पर मैंने कढ़ाई ली है और कढ़ाई में लगभग एक टेबल स्पून जितना घी डाल देते हैं। उपवास में ज़्यादातर मैं घी का ही इस्तेमाल करती हूँ, इसीलिए मैं घी ले रही हूँ। आप उपवास में यदि तेल खाते हैं तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और गैस को हम चालू कर देते हैं। अभी घी हमारे गर्म हो गया है। घी गर्म होने के बाद में इसमें आधा छोटा चम्मच जितना जीरा डाल देते हैं और जीरे को अच्छे से पका लेते हैं। आप देख पा रहे हैं जीरा भी अच्छे से फटने लग गया है। आंच को मध्यम कर लेते हैं और जो हमने मूंगफली और अदरक और मिर्ची को पीस के रखा था वो पेस्ट इसमें डाल देते हैं। तो पूरा पेस्ट हमें नहीं डालना है, आधा पेस्ट इसमें डालना है, बाकी का आधा पेस्ट हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। इस तरह से अदरक और मिर्ची अच्छे से पक जाएंगे, तो पकने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, फटाफट पक जाएंगे। अभी सभी को मैंने एक मिनट तक पका लिया है। एक मिनट में देखिए बहुत ही अच्छे पक गए। इतना ही हमें पकाना है। यहाँ पर मैंने पाँच सात कड़ी पत्ते लिए हैं जिसको भी मैंने साबुत ही डाल दिया है। आप चाहे तो काट के भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैंने आधा कप जितना दही लिया है, ये फ्रेश दही है, आपको भी फ्रेश दही लेना है। अभी इसमें आधा छोटा चम्मच जितना लाल मिर्ची डाल देते हैं, ये कश्मीरी लाल मिर्ची है। यदि आप मिर्ची नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। और आधा छोटा चम्मच जितना ही सेंधा नमक डाल देते हैं और इस सबको इसमें मिक्स कर देते हैं।
दही डालने के बाद में हमें फटाफट चलाना है, नहीं तो दही फट जाएगा। यदि आपके पास दही नहीं हो तो इसकी जगह पे आप टमाटर को पीस के भी डाल सकते हैं। काफी लोग क्या है, उपवास में टमाटर नहीं खाते हैं, इसलिए दही से बना करके तैयार कर सकते हैं। उपवास का समय होता है तो उस समय हमें अलग-अलग चीजें खाने का मन करता है और साल में ये एकादशी का उपवास बहुत ही बड़ा उपवास है। इस उपवास को सभी लोग करते हैं। इसके अलावा काफी लोग सप्ताह में एक दो बार उपवास करते हैं या नवरात्रि का उपवास करते हैं, तो उस समय भी ये बना करके खा सकते हैं। और कुछ नहीं तो आप एज ए चेंज भी बना के खाएंगे तो बहुत अच्छा लगता है। हमेशा एक जैसा खाना तो हम खाते ही है, कभी-कभी थोड़ा अलग खाते हैं तो और भी अच्छा लगता है। अभी आप देख पा रहे हैं मसाले में से अच्छा घी छूट गया है। दही के अंदर जो घी होता है वह भी छूट जाता है और मसाला हमारा बहुत ही अच्छा पक गया है। अभी इसमें हम पानी डाल देंगे। यहाँ पर मैंने लगभग एक कप जितना पानी लिया है ये इसमें डाल देते हैं। ये मैंने दही वाले बाउल में ही पानी ले लिया था। ये दही भी इसके अंदर चिपका हुआ होगा तो निकल जाएगा, वो भी वेस्ट नहीं होगा। इस समय आंच को वापस आप तेज कर सकते हैं। इसमें से जो चीज़ आप नहीं खाते हैं उसको आप स्किप कर सकते हैं। अब ग्रेवी में से अच्छा उबाल आ गया है। उबाल आने के बाद में इसमें यहाँ पर मैंने चार आलू लिए हैं। ये उबले हुए आलू हैं। आलू को हमें उबाल कर ही लेना है। फिर आलू को हम इस तरह से फोड़ करके डाल देंगे, जिससे हमारी ग्रेवी बहुत अच्छी बन के तैयार होगी। जैसे भंडारे वाली आलू की सब्जी बनती है उसी तरह से सब्जी बन के तैयार होगी। सब्जी इतनी स्वादिष्ट होती है, पूरा सब्जी खाने का भी मन करता है। अभी आंच को हम थोड़ा धीरे कर लेंगे और ढक्कन लगा के इसे चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे, जिससे ग्रेवी आलू के अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगी। अभी इसे पकाते हुए लगभग चार से पाँच मिनट हो गए हैं। अभी हम इसे खोलेंगे नहीं और ढक्कन लगा करके थोड़ी देर के लिए रख देंगे। अभी दो मिनट के बाद में मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। देखिए सब्जी दिखने में कितनी सुंदर लग रही है और पूरी रंगत इसके ऊपर आ गई है। इस तरह की सब्जी आपको इतनी पसंद आएगी कि बिना उपवास के भी आपको बनाने का मन करेगा। लास्ट में इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं। इसमें आपको गरम मसाला नहीं डालना है और सबको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इस तरह की सब्जी बना करके आप राजगिरे की पूड़ी के साथ में या सामा के चावल के साथ तो खा ही सकते हैं, पर आज मैं इसके साथ में खाने के लिए आपको बिल्कुल नई और स्पेशल रेसिपी बनाना बताती हूँ। तो साइड में हमारे ये साबूदाने भी ठंडे हो गए हैं। पूरा ठंडा होने के बाद में इसे मिक्सी के जार में ट्रांसफर कर लेते हैं। गरम गरम को नहीं डालें और ढक्कन लगा करके इसे महीन पीस लेते हैं। तो आप देख पा रहे हैं इसका बहुत ही अच्छा पाउडर बन गया है। इस साबूदाना को जब हम अच्छे से सेक लेते हैं तो इसका पाउडर भी बहुत अच्छा बनता है। जिस तरह का मार्केट में चावल का आटा मिलता है लगभग उसी तरह से सेम बन के तैयार होता है। कभी-कभी इसमें थोड़े बहुत दाने रह जाते हैं तो इसको हम छान करके इस्तेमाल करेंगे। इसको छानने के लिए मैंने इस तरह की छन्नी ली है जो कि काफ़ी महीन है। आटा छान के तैयार करते हैं उससे भी महीन नहीं है, वो इस तरह से छान लेते हैं। देखिए लगभग पूरा छन गया है, बस थोड़ा सा पीछे बच गया है। यदि आपके ज़्यादा बच गया हो तो मिक्सी के जार में डाल करके आप उसे वापस पीस लें तो महीन पाउडर बन जाएगा। हमारे बहुत ही थोड़ा बचा है, ये आधा छोटा चम्मच इतना ही बचा है। अब इस जर को हम साइड में रख देंगे और यहाँ पर मैंने दो उबले हुए आलू लिए हैं। आलू डालने से नाश्ता हमारा काफ़ी सॉफ्ट बन के तैयार होगा। अब इस आलू को हम कद्दूकस कर लेते हैं। आप चाहे तो मैसर से मैश करके भी इसमें डाल सकते हैं। आलू को कद्दूकस करके डाल लेंगे तो इसमें कोई लम्प्स वगैरह नहीं रहेंगे। और आलू को कम से कम आप तीन से चार सीटी तक उबाल के तैयार करें, जिससे अच्छे से ये कद्दूकस हो जाए। इस तरह दोनों आलू को मैंने कद्दूकस कर लिया है।
नाश्ता अच्छा स्वादिष्ट बनके तैयार हो, इसमें हम आधा छोटा चम्मच जितना नमक डाल देते हैं। मसाला हमें थोड़ा थोड़ा डालना है, पर इससे स्वाद बहुत अच्छा आएगा। और आधा छोटा चम्मच जितना ही जीरा डाल देते हैं। आप चाहे तो जीरे का पाउडर भी डाल सकते हैं। जो मूंगफली, अदरक और मिर्ची को मैंने पीस के रखा है, आधा पेस्ट मैंने सब्जी में डाल दिया था और आधा बचा हुआ पेस्ट को इसमें डाल देते हैं। एक ही बार में पीस लिया था, इसे बार बार पीसना नहीं पड़े। अभी थोड़ा सा इसमें हरा धनिया डाल देते हैं और सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। साबूदाना क्या बहुत ही पानी को एब्जॉर्ब करता है, इसलिए इस समय पानी आप नहीं डालें, पहले आलू को अच्छे से मिक्स करें। आप देख पा रहे हैं मैं किस तरह से मिक्स कर रही हूँ, उस तरह से आप अच्छे से मिक्स करें। इस रेसिपी के अंदर पानी का प्रोपोर्शन बराबर रखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो रेसिपी हमारी अच्छी नहीं बनेगी, वो हार्ड बन जाएगी। सभी को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया, पर अभी तक देखिए खुला खुला है, क्योंकि साबूदाना पानी को बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है। एक बार आलू के पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है, उसके बाद में हमें पानी डालना शुरू करना है, क्योंकि साबूदाना को हमने भिगा के नहीं लिया, इसीलिए पानी को अभी एब्जॉर्ब करेगा। इस नाश्ते का आराम जब भी आपको इच्छा हो ये बना करके तैयार कर सकते हैं। न तो इसमें साबूदाना भिगाने का झंझट है, न ही इसमें ज़्यादा सामग्री डालने की ज़रूरत है। आराम से इस नाश्ते को कभी भी आप बना करके तैयार कर सकते हैं। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालें और इसको मिक्स करते रहें। यहाँ पर मैंने एक कप जितना पानी लिया है, वो थोड़ा थोड़ा करके पानी डालूंगी, मैं आपको लास्ट में बताऊंगी कितना पानी लगा है। इसका सॉफ्ट आटा गूंद करके हमें तैयार करना है। आटा एकदम सॉफ्ट होना चाहिए। अभी आटा काफ़ी सॉफ्ट हो गया है, आप देख पा रहे हैं काफ़ी सॉफ्ट हो गया है। इसको भी हम 10 से 15 मिनट तक रख देंगे। 15 मिनट में अच्छे से और पानी को एब्जॉर्ब कर लेगा। उसके बाद में मैं बताऊंगी आपको कितना पानी लगता है। अब इस आटे को रखे हुए लगभग 15 से 20 मिनट हो गए हैं, इसे देख लेते हैं। 15-20 मिनट के अंदर आटा काफ़ी देखिए हार्ड हो गया है, तो थोड़ा सा इसके ऊपर हम पानी डाल देते हैं, क्योंकि साबूदाना जैसे ही फूलता है ज़्यादा पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है। इस तरह से वापस आप गूंद लें इसे। आप जितना अच्छे तरह से इसे गूंदेंगे नाश्ता आपका उतना ही अच्छा बन के तैयार होगा, उसे बाइंडिंग भी बहुत अच्छी आएगी। अभी आप देख पा रहे हैं नाश्ते के लिए एकदम अच्छा सॉफ्ट आटा बन के तैयार हो गया। इसी तरह से सॉफ्ट होना चाहिए। और इतना आटा बनाने में लगभग मेरे 3/4 कप जितना पानी लग गया है। मैंने 1 कप पानी लिया था, पाव कप जितना पानी बच गया है। अभी इसमें से एक लोई तोड़ लेते हैं। इसकी लोई एकदम छोटी नहीं तोड़ते हैं, थोड़ी सी बड़ी लोई तोड़ते हैं इसकी। आप देख पा रहे हैं आटा हमारा बहुत ही सॉफ्ट है। यदि आप पानी इसमें बराबर नहीं डालेंगे, जिससे साबूदाना अच्छे से पानी को एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा, तो नाश्ता हमारा सॉफ्ट नहीं बनेगा, वो हार्ड बनेगा। तो इसलिए आटा को एकदम सॉफ्ट रखना बहुत ज़रूरी है और साबूदाने को अच्छा पानी मिलना चाहिए पीने के लिए। अभी इसके ऊपर लगाने के लिए मैंने यहाँ पर राजगिरे का आटा लिया है। आप चाहो तो इसकी जगह पर सिंगाड़ा का आटा ले सकते हैं या कुट्टू का आटा भी ले सकते हैं। और थोड़ा सा आटा इसके ऊपर लगा देते हैं। आज उपवास के लिए बना रहे हैं, इसीलिए इसके ऊपर राजगिरे का आटा लगा रहे हैं और इसको भी हम बेल लेते हैं। यहाँ मैं आपको याद दिला देती हूँ आपको हमारी रेसिपी कैसी लग रही है, नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के हमें जरूर बताएं। यदि आपको अच्छी लग रही है तो आप इसे लाइक करें और फेसबुक पे देख रहे हैं तो आप हमारे पेज को फॉलो कर सकते हैं। यदि यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर दबा दें। आप देख पा रहे हैं दिखने में कितना सुंदर लग रहा है, पर साइड से ये थोड़ा फटा-फटा रहता है। आप चाहे तो ऐसे भी सेक करके खा सकते हैं, पर मैं इसके ऊपर इस तरह से एक बाउल रख के काट लेती हूँ।
इस तरह थोड़ा शार्प होना चाहिए बाउल, अच्छे से कट जाता है। और साइड में जो निकला है उसको हम इकट्ठा कर लेते हैं। अभी आप देख पा रहे हैं इसका लुक कितना सुंदर दिख रहा है, कोई देख के पहचान भी नहीं पाएगा कि आपने ये साबूदाना से बना के तैयार किया है। अभी साइड में हमारा तवा भी गर्म हो गया है। तवा गर्म होने के बाद में एक एक करके इसको हम सेक लेंगे। देखिए दिखने में कितना सुंदर लग रहा है और बाइंडिंग भी एकदम परफेक्ट आती है। वैसे आपने साबूदाना की खिचड़ी वड़े तो बहुत बना के खाए होंगे, मेरे चैनल पे मैंने साबूदाना की आपको बनाना बताई भी है, पर ये बिल्कुल अलग बन के तैयार होती है और खाने में इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। और ये बहुत ही कम घी तेल में बन के तैयार हो जाती है। घी या तेल इसके ऊपर लगाना ऑप्शनल है, यदि आप चाहे तो इसके ऊपर लगाएं तो ऐसे ही रोटी के जैसे सेक के खा सकते हैं। दोनों तरफ से इसका अच्छा लाइट गोल्डन कलर आ गया है। इसका कलर बहुत ज़्यादा डार्क नहीं होता है, हल्का गोल्डन कलर आता है, तो दिखने में भी अच्छा लगता है और खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अभी इसको हम निकाल देते हैं। हमने यहाँ पर थ्री फोर्थ कप साबूदाना लिया है। इस रेशियो में लगभग ये सात इंच के सात पराठे बन करके तैयार होते हैं। हमने इसमें बिल्कुल लाइट मसाले डाले हैं, ये आप पूरा भी खाएंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। जो हमने भंडारे स्टाइल में आलू की सब्जी बनाई है उसके साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है। इन पराठों के ऊपर हल्की सी क्रिस्पी लेयर आई हुई है, पर अंदर से पराठे बहुत ही सॉफ्ट हैं। और ख़ास तौर से हमने पूरी रेसिपी के अंदर घर में पड़ी सामग्री का इस्तेमाल किया है और ये बहुत ही कम घी तेल में बनके तैयार हो जाता है। तो अगली बार जब भी आप उपवास करें ये कॉम्बो रेसिपी एक बार ज़रूर बना करके ट्राई करें। फिर मिलेंगे ऐसे ही दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।